गुरुदेव और माँ गायत्री के चरणों में कोटि कोटि नमन, आप सभी को प्रणाम। यम के दूतों से कैसे बच गई जान, कैसे बच गई पूरे परिवार की जान, आइए जानते हैं Sadhko k anubhav में। श्री सुरेश कुमार सोनी, तहसीलदार धामपुर बिजनौर उत्तर प्रदेश से अपना अनुभव लिखते हैं। आइए जानते हैं उनके पत्र में लिखे उनके अनुभव को, लेकिन उससे पहले थॉट ऑफ द डे। मनुष्य जितना परमात्मा की ओर उन्मुख रहता है उतनी ही उसमें शांति आती है। इसलिए जिनको शांति की चाह है वो परमात्मा की ओर अग्रसर हों। मैं अपने परिवार के साथ मई 2004 में शांति कुंज दर्शन करने आया। हमें याद है मैं शांति कुंज में 4-5 दिन रुका था। 18 मई को वापस बलरामपुर अपने सरकारी आवास में पहुंच गया। रास्ते की थकान होने के कारण हमें काफ़ी सुस्ती महसूस हो रही थी। इसी बीच भाई की पत्नी भी आ गई। उसे मालूम हुआ कि हम लोग शांति कुंज से वापस आ गए हैं, इसलिए एक दिन के लिए मिलने चली आई थी। उस दिन रुककर 20 तारीख की शाम को 4 बजे वो वापस चली गई। चूँकि हम लोग काफ़ी थके हुए थे, इसलिए उस दिन जल्दी खाना बन गया। हम लोग खा पी कर जल्दी सो गए। रात में करीब 12-1 बजे का समय रहा होगा। 7-8 अज्ञात लोग अचानक मेरे घर में घुस गए। घर में आवाज़ सुनकर मैं हड़बड़ाकर जागकर उठा। मेरी पत्नी और लड़का सो रहा था। मैं बहुत घबरा रहा था। सोचा उठकर शोर मचाऊं तो शायद कोई पड़ोस से ही पहुंच जाए। इतने सारे हथियारबंद लोगों के सामने मेरी क्या औकात थी। पर उन लोगों ने मेरी आंखों के सामने मेरी पत्नी के हाथ पैरों को बांध दिया। उसने उठकर चिल्लाने की कोशिश की तो मुंह पर भी टेप चिपका दिया। मैंने उन्हें रोकने का प्रयास किया तो उन लोगों ने कट्टे के बट से मेरी कनपटी पर वार किया, जिसके कारण मेरे सिर से खून की धार बह निकली। मेरी स्थिति को देखकर पत्नी अचेत हो गई। मैं अंदर से बुरी तरह से कांप उठा। मुझे लगा कि अब मेरा परिवार तो गया। मैं बहुत बुरी तरह से जख्मी हो गया था। मेरी दोनों लड़कियां दूसरे कमरे में सो रही थीं। मेरा मन आशंका से भर गया कि अब न जाने वो लोग क्या करें। शरीर से खून बह जाने के कारण कमजोर इतना हो गया था कि उठा भी नहीं जा रहा था। वे लोग मुझे साक्षात यम के दूत की तरह लग रहे थे।
अब पूज्य गुरुदेव को पुकारने के अतिरिक्त और कोई भी उपाय नहीं सूझ रहा था। मैं व्याकुल हो उठा और कह उठा, हे गुरुदेव, मैंने कौन सा अपराध किया है जिसका मुझे इस तरह से दंड मिल रहा है? अब तो मेरे परिवार का अंत ही हो जाएगा। आपके रहते ऐसा कैसे संभव है? मेरे मन में न जाने कितने भाव आ रहे थे। इधर मैं प्रार्थना में तल्लीन था। इसी बीच घटना ने किसी तरह से एक मोड़ लिया। ये मैंने बाद में अपनी पत्नी से सुना। मुझे चोटिल देख उसे मूर्छा आ गई। मूर्छा में ही उसने सुना कि बाहर से कोई दरवाज़ा खोलने के लिए कह रहा है। फिर पता नहीं कैसे दरवाज़ा अपने आप खुल गया। उसने देखा कि स्वयं गुरुदेव कमरे में प्रवेश कर रहे हैं, सफ़ेद धोती कुर्ता पहने हुए हैं। उनको देखते ही पत्नी की मूर्छा टूट गई। वो चिल्लाई, गुरुदेव गुरुदेव। इतने में सारे बदमाश डर गए। वे समझे इन लोगों को बचाने वाले आ गए। इतना सब कुछ होने के बावजूद कोई व्यक्ति सहायता के लिए नहीं पहुँचा था। अचानक मैंने देखा कि कर्नल साहब का चपरासी अंदर चिल्लाते हुए आया कि क्या बात है, न जाने मुझमें कहाँ से इतनी हिम्मत आ गई। मैं एक ईंट उठाकर बदमाशों के पीछे पीछे भागा। पता नहीं कैसी कृपा गुरुदेव की हुई कि थोड़ी ही देर पहले मैं डर के मारे परेशान था, बोलने की हिम्मत भी नहीं थी। मैंने उन लोगों को बहुत दूर तक दौड़ा दिया। वे लोग डर कर भाग गए। इतना घाव एवं रक्त बहने के बावजूद मैं कपड़े से अपने सर को पकड़े हुए एक हाथ से जीप चलाते हुए थाने पहुँच गया। वहाँ मैंने रिपोर्ट लिखवाई। मेरे दिमाग में काफ़ी चोट आने के कारण मेरा दिमागी संतुलन बिगड़ गया था। मुझे बात भूलने की समस्या हो गई थी। लेकिन धीरे धीरे गुरु कृपा से सब सामान्य हो गया। सभी बदमाश पकड़े गए। मुकदमा चला, लेकिन बाद में मैंने मुकदमा समाप्त करा दिया। सभी को बाद में बरी करवा दिया। मुझे अपने गुरु पर पूर्ण विश्वास हो गया था। जब उनकी कृपा दृष्टि है तो मेरा कुछ नहीं बिगड़ सकता। मैं किसी को दंड क्यों दूँ? सारा न्याय तो ऊपर वाले के हाथ में है। इस प्रकार गुरु कृपा से थोड़े दिनों के भीतर सारी परिस्थितियाँ सामान्य हो गईं। अगर गुरुजी का सहारा ना होता तो हमारे परिवार का ना जाने क्या हाल हुआ होता। इस घटना के बाद से मेरी श्रद्धा गुरुदेव के प्रति हमेशा के लिए बन गई। जा पर कृपा गुरु की हुई, तापर कृपा करे हर कोई। ऐसी होती है सदगुरु की महिमा। तो अगर आपको ये जानकारी पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल के आइकन पर क्लिक करके ऑल पर क्लिक करना ना भूलें। धन्यवाद।